हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Pisces, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं लवर्स एंड द आउटसाइडर। और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे बहुत एक ब्यूटीफुल एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस का एक सपोर्ट है। और देखिए ये कार्ड आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, तो हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से एक कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं। लेकिन मन ही मन आउटसाइडर का कार्ड कहता है कि आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, मन ही मन एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर किसी लेवल पे एक रिजेक्शन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए लवर्स का कार्ड कहीं एक पैशनेट एनर्जीज की बात करता है और हो सकता है कि किसी चीज़ को आप बहुत ज़्यादा डिज़ायर कर रहे हैं या फिर बहुत पैशनेट हैं, बहुत इंजॉय करते हैं, उस चीज़ को आप परस्यू कर रहे हैं, लेकिन उसी से ही रिलेटेड अगेन एक डाउट आपके मन में आ रहा है, उसी से ही related negative thoughts, negative belief systems आपके मन में आ रहे हैं। और देखिए लवर्स कहीं डिसीजन और चॉइस की भी बात करता है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि द आउटसाइडर का कार्ड कहता है कि आप क्लियरली नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं। देखिए जो भी हो Pisces, जब एक्सटर्नली चीज़ें अच्छी होती हैं और हम इंटरनली अच्छा नहीं फील कर रहे होते हैं तो 99% चांसेस होते हैं कि हमारा सेल्फ टॉक ठीक नहीं है, हमारा सेल्फ टॉक नेगेटिव है। और इस चीज़ को आपने चेक करके ज़रूर करेक्ट करना है, यानी कि थोड़ा सा पॉज करके आप अपने थॉट्स की चेकिंग करें कि आप क्या थॉट्स क्रिएट कर रहे हैं। और जैसे ही आपको लगे कि आप नेगेटिव थॉट्स क्रिएट कर रहे हैं, आपने तुरंत उनको रिप्लेस करना है पॉजिटिव थॉट से। ऐसा आप करेंगे तो चीज़ों को बेटर कर पाएंगे। और देखिए जब भी लवर्स का कार्ड आता है, हम यही कहते हैं कि हो सकता है अगेन आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना है, आप मेक श्योर करें कि आप उसी चीज़ को चूज़ करें जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, जिसको आप इंजॉय करते हैं। आप कहीं अपने दिल की ज़्यादा सुनें, अपने दिमाग को अपने ऊपर हावी ना होने दें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the chariot reverse and past lives. और देखिए चैरियट का कार्ड कहीं मूवमेंट शिफ्ट की बात करता है, कहीं चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ने की बात करता है। और इस वीक आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये मसले, ये इश्यूज डिफर कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, पोस्टपोन हो रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए व्हीकल से रिलेटेड भी कोई मसला हो सकता है। तो अगर आप out of the city travel कर रहे हैं या फिर विद इन द सिटी भी अपने गाड़ी की सर्विस करा लें या फिर थोड़ा सा you know check कर लें कहीं, स्पेशली अगर आप दूर जाना चाह रहे हैं या जा रहे हैं। और देखिए अदरवाइज़ देखें तो हो सकता है कि किसी भी पर्सनल लाइफ के एरिया में थोड़ा सा आप स्टक महसूस कर रहे हैं, आप इन्हीं चीज़ों से बाहर निकलना चाह रहे हैं, आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेना चाह रहे हैं लेकिन आप नहीं ले पा रहे हैं। कहीं बहुत एक डिटर्मिनेशन के साथ अगेन मैं कहूँगी कि आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इन एनर्जीज़ के लिए, लेकिन चैरियट के नीचे पास्ट लाइफ्स का कार्ड कहता है कि कहीं आप थोड़ा सा कंफ्यूजन महसूस कर रहे हैं, एक फियर है, एक इनसिक्योरिटी है और जिसकी वजह से आप क्लैरिटी नहीं ला पा रहे हैं। और कहीं you know फिर से मैं कहूँगी कि आप स्टक महसूस कर रहे हैं, आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है Pisces की इन फियर्स को आप ओवरकम करें और चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लें, क्योंकि देखिए चैरियट का कार्ड इस वीक के लिए कहता है कि ये एनर्जीज अवेलेबल हैं और थोड़ा सा भी आप कॉन्शियस एफर्ट करेंगे, कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ इस चीज़ को डील करेंगे तो इन एनर्जीज में से आप बहुत ईजीली बाहर निकलेंगे। और फिर से मैं कहूँगी कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट जो आप लाना चाहते हैं उसको भी आप ला पाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए अनफिनिश्ड सिम्फनी का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी भी लाइफ के एरिया में या फिर इन जनरल भी कुछ चीज़ें हैं जो अभी फिनिश नहीं हुई हैं, या मैं कह सकती हूँ अनफिनिश्ड हैं, इनकम्प्लीट हैं। और फिर से देखिए ये कार्ड कहता है कि आगे बढ़ने से पहले पुरानी चीज़ों को या फिर जो भी चीज़ें अनफिनिश्ड हैं उनको आप ज़रूर फिनिश करें, क्योंकि देखिए जब हम पुरानी चीज़ों को अधूरा छोड़ देते हैं तो कहीं हम पूरी तरीके से आगे नहीं बढ़ पाते हैं। और यही चीज़ आपके पर्सनल फ्रंट में भी दिख रही है, जहाँ पे आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। और बहुत ही क्लियरली गाइडेंस का कार्ड कहता है कि जो चीज़ें अधूरी हैं पहले आप उनको पूरा करें। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं और ये आपकी रीडिंग है, आप ही अच्छे से जान पाएंगे Pisces कि आपकी लाइफ में क्या चीज़ है जो अधूरी है। तो इस चीज़ को अगेन मैं कहूँगी कि आप चेक करके ज़रूर करेक्ट करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैंसर साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।